तो आप लोग देख रहे हैं कि हम लोग काफी सारी इस सारी चीज़ें बीजाँ के अच्छा अपई आप लोग आप लेकर आप लोगों को याद हो और हम ल्सकाइट उन्दर आप लोगो ने एक फीचर पाफी डिटेल में डिसकस किया था Image Trace के नाम से हमने देखा था कि Image Trace जो है वो Illustrator में एक बहुत ही फाइदा मंद फीचर है जिसकी मज़से हम लोग बड़ी असानी के साथ किसी भी Image को किसी भी Illustration को किसी भी Icon को हम क्या कर सकते हैं कि हम उसको Vectorize कर सकते हैं इसके अलावा हम लोग ने Image Trace की मज़से Images को Vector Textures के अंदर Convert करना भी ये भी सीखा था अच्छा इस Lesson में मैं आप लोगों को थोड़ा सा उसका Overview देना चाहता हूँ और इसके इलावा कुछ Options By Default मौजूद होती है Image Trace के अंदर जो के हमने पहले नहीं देखी थी वो अब हम इस Lesson के अंदर देखेंगे और ये कुछ ऐसी Quick Options हैं जिनकी मदद से हम लोग बहुत Quickly By Default Options को यूज करते हुए किसी भी Illustration को या किसी भी चीज़ को जो है वो Vectorize कर सकते हैं ये एक Illustration आप देख सकते हैं इस Illustration को हम लोग Illustrator में लेके जाते हैं और इसको हम वेक्टराइज करते हैं इसके लावा ये एक आप लोग देख सकते हैं और विजूल है ये कुछ विजूल मैंने आप लोगों के लिए निकाल के रखे में तो चलेंज चलते हैं और Image Trace के मदद से सीखते हैं कि हम लोग by default options को यूज करके किस तरह बहुत असानी के साथ images को और डिफरेंट चीजों को artworks को वेक्टराइज कर सकते हैं अपने लिए ताके हम उनको असानी से डिजाइन में यूज कर सकें अच्छा जी यह मैंने यहां पे Illustrator की एक फाइल जो है वो उपन कर रखी है और यहां पे मैंने यह कुछ Visuals जो हैं यह निकाल के रखे में जैसे कि यह एक तो Visuals मैंने भी आपको दिखाए भी तो इनको मैं Drag and Drop करता हूँ Illustrator के अंदर जिसने से यह एक मेरे पास बहुत खुबसूरा सा इलिस्ट्रेशन वाला इमिज है यह एक Landscape है बहुत खुबसूरा और यह इस वक्त मेरे पास available है किसमे Image के फॉर्म के अंदर तो इसको मैं सबसे पहले आप लोगों को याद होगा हम Image को लाके यहां पे उसको Embed करते होते हैं ताके वो Link'd Up हो जाए अब हम जो है वो यहां पे मैंने Image Trace की Option पहले से खूल रखी है जो के हम जनाबी अली Window में जाके जो है वो ले ले लेते हैं यहां पे भी हमारे पास Image Trace पढ़ा होता है और इस पे अगर हम थोड़ा से जो साथ एक एरो बनाओ है इसके उपर अगर क्लिक करें तो यहां पर यह कुछ आप्शन्स हैं जो के एक्चली इस लेसर में मैं आप लोगों को थोड़ा सा इन आप्शन्स के बारे में भी इंट्रोड़क्शन देना चाहता हूं क्योंकि यह हमने पहले जो है वो नहीं देखी थी और हमने जो है वो इसको मजीद दूसरे एंगल से में ट्रेस की आप्शन्स को जो है वो हमने डिसकस किया था तो यह जो बाइ डिफॉल्ट आप्शन्स हैं यह भी कभी कभी हमारे काम आ जाती है जब हम कास्तोर पे क्विकली किसी भी हमारे पास टाइम काम है हमने कोई लेओट फाइनलाइस करनी है और क्या है जी कि हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम उसको बैट के पैन टूल से ड्रॉ करें किसी भी चीज़ को या प्रॉपर्ली उसको जा है वो इलिस्ट्रेट करें तो उस सुरत में ये जो हमारे पास बाइड़ फॉल्ट छोटी सी आप्शन्स पढ़ी हैं यहाँ पे इनको इस्तमाल करते हुए बहुत कुिकली हम अपने विजुल्स को वेक्टराइज करके वेक्टर फॉर्म में उनको अपने डिजाइन के अंदर अपने लेयॉट्स में यूज़ कर सकते हैं तो चलें जी इनको हम ज़रा थोड़ा सा ओवर्वियू करते हैं अब यही आप्शन्स यहाँ पे हमारे पास जब हम इमिट्रेस के यह पूरा पैनल ओपन करते हैं यह अप्शन्स यहाँ पर हमारे पास उप्शन्स मौजूद है तो इसमें यहाँ पे प्री सेट्स में पढ़ी नहीं है यह आप्शन्स अच्छे जी सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास है यह हाई फॉडिलिटी फोटो इसको मैं अप्लाए करके देखता हूँ जैसे ही मैं वेजूल को क्लिक करूँगा और यहाँ पे हाई फॉडिलिटी को मैं अप्लाए करके देखूँगा तो यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे मेरी जो है वो रिजल्ट देदेगा अब यह आप देख सकते हैं कि यह इसने जो है वो इमच को वेक्टर की फॉर्म में कर दी है लेकिन और डिटेल हमें काफी ज्यादा यहां पर जो है वो अवेलेबल है अच्छा जी इसको मैं अंडू करता हूं और इसके नीचे एक और हमारे पास आप्शन है लो फिडिलिटी अब यह दोनों में डिफरेंस क्या है वो मैं जर आपको थोड़ा सा बताता है लेकिन फर्क सिर्फ यह होता है कि यह हमें बड़े पैचेस के अंदर और थोड़ी सी कम डिटेल के साथ कंपरिटिवली लारजर पैचेस जो है वो यहां पर हमें जिसना से आप यह देख सकते हैं कि यहां पर यह कुछ बड़े बड़े पैचेस बन गए हैं लेयर से बन बड़े पाथ में हमें प्रोड्यूस करके देता है हमारा जो जो भी हमारा विजूल होता है अगर इसको मैं एक्सपैंड कर दूं तो यह देखें यह हमारे पास्ट यह क्लेर हो गए अब इसको अगर मैं अंगरूप करूं कंट्रोल शिफ्ट जी की मदब से और यहां पर आ तो यह हमारा जो आप्शन है लो फिडिलिटी की वो मैंने भी आप लोगों को अपलाए करके दिखाई अच्छा जी इसी तरह से यहां पे प्री सेट्स में हमारे पास कुछ कलर्स की आप्शन हैं वो यहां पे हमारे पास अवेलेबल हैं जैसे के त्री कलर सिक्स कलर इसके लिए मैं क्या करता हूँ कि मैं यहां से एक और विज्वल जो है यहां पे रखावाई जनाबिया ली एक और कार्टूनिक इमिज मैंने रखावाई यह कार्टून बनावाई और मेरे पास ही इस वक पे लहाँ जो है यह जैपैक के अंदर अवेलेबल है अच्छा अब यहां पे आकि अगर मैं इसको सुलेक करूं और थड़ी कलर्स के अंदर चला जाए यह यह जित्पाव चैँड़ में घनक सरफ वेक्टराइज हो गया है बल्के उर त्री कलर्स के अंदर चला Kham कलरस के अंदर मोनोटोन के अंदर उसको जया है वह को ण्यास üचके कर दिय जो है वो मिल रही है यहां पे इसी तरह से हमारे पास यहांपे 16 कलर्जिक की आप्शन मौचूञशन मौझूड है यह जब हम अप्लाइ करते हैं तो हम देखते हैं कैं नहीं है उससे भी ज्यादा इस एसक्स कलर्iller जयादा जो color range हो हमारे पास यहांपे आ गई that अगर इसको मैं expand करूँ तो यह देखें यह हमारे parts बन चुके है और अगर मैं इसको ungroup करता हूँ control shift G की मदद से और अब अगर आके मैं इनको जो है वो selection या direct selection tool की मदद से अगर मैं अलग अलग करके आपको दिखाऊं तो यह देखें यह पूरा visual हमारा इस तरह से vector parts के अंदर divide हो चुका है जो के पहले हमारा क्या थी हमारे पास एक जे पैग ती तो यह कुछ options हैं यह मैंने आपको बताई अच्छा अब एक और मैं यहां पर यह मेरे पास एक गड़ी का छोटा सा एक यह पड़ावा जी विज्वल इसको मैं बैट करके थोड़ा सा इसको अपने अपने canvas के अंदर लेके आरों आर्ट बोर्ड में अच्छा अब यह आप देख सकते हैं यह flat image है ठीक है है यह भी हमारे पास image ठीक है जी यह PNG form में हमारे पास available है यह जनाब यली अब इसके उपर में यहां से आके apply करता हूँ black and white logo की option एक यहां पे available है यह देखें black and white logo के बाद मैं अगर आपको इसको थोड़ा से जूम करके दिखाऊं तो यह देखें यह पहले हमारे पास available था कुछ इस तरह से आप blur नेस जो है वो इसके अंदर देख सकते हैं अगर मैं इसके उपर black and white logo apply करूं तो यह देखें बड़ा clear है बड़ा easily visible है कि यह हमारे पास जो है यह हमारे पास जो है वो हमारा जो एक पूरा हमारी यह पी एंजी थी यह हमारे पास different portions की चेकल जो है यह यह तीन portion में यह डिवाइड हो गई है तो इस तरह से हम black and white logo की मदद से जो चीज हमारे पास black and white के अंदर है उसको हम इस वाली option के मदद से जो है वो चेक कर सकते हैं अच्छा जी यहां पे हमारे पास एक यह guitar का image पड़ा हुआ है इसको भी मैं ज़रा यहां पे लेके आता हूँ और इसको मैं embed करता हूँ इमबैड करने के बाद मैं zoom in कर लेता हूँ अब यहां पे यह मैंने आपको कुछ options दिखाई थी यह नहीं में से मैं इसके उपर for example low fidelity photo जो है यह मैं apply करके देखता हूँ यह देखें यह बड़ा खुबसूरत सा मेरे पास vectorized image आ गया है अच्छे यहां पे एक और चीज़ मैं आपको बताता है चलो यह view के अंदर अगर हम देखें नीचे तो यहां पर tracing result है अब यह देखें tracing result इस वक्त मेरे सामने वो मेरा trace result आ रहा है जो कि इस वक्त मैंने trace कर लिया हूँ है इसके बाद नीचे एक और option है जो ट्रेसिंग result with outlines अब यह जो है यह outlines भी दिखा रहा है tracing के सासथ की जो path बने हैं जो image trace की feature ने path create की हैं इस image में से वो path भी आपको नजर आने शुरू हो गया है उसकी outline आपको नजर आने शुरू हो गया अगर आप खाली उन path की outline देखना चाहें तो इस तरह से आपको वो यहां पे तीसरी option में outline में वो चीजें जाए वो पूरी एक outline में path नजर आ जाएंगे इसी तरह से outlines with source image यानि source image वो image है जिससे हमने image trace की मदर से उसको trace किया या vectorize किया है तो वो भी हमें देखने को मिल जाएगा और इस तरह से सबसे नीचे option है जी source image की तो ये हमारे पास different options मौजूद हैं जिनकी मदर से हम देख सकते हैं इसके बाद हमारे पास नीचे ये कुछ advanced options भी हैं जिसना से हम path बढ़ा सकते हैं ठीक है उसके लवा हम corners जो है path के उनको हम कम ज़्यदा कर सकते हैं noise इसमें add या reduce कर सकते हैं तो ये देखें अगर आप ज़्यादा noise इसमें add कर देंगे तो ये कुछ इस तरह का noisy सा vector जब आपको मिलेगा जबकि अगर मैं noise को reduce करता हूं कम रखता हूं तो ये देखें हमारी जो detail है हमारे वेक्टर की वो अपनी जगा पे काईम है इसको हम अगर expand करें और control shift B करें तो ये देखें ये हमारे पास अलग अलग parts की मदद में हमारा जो एक visual है ये available है तो this is all about जो कुछ overview में आपको देना चाहरा था image trace के हवाले से कुछ options ये by default मौजूद थी ये भी हम लोगों ने देख लिए और ये आप लोगों के लिए उस वक्ता काम आएंगी जब आपको बहुत quickly कोई चीज वेक्टराइस करके अपनी किसी भी design ये layout के अंदर इस्तमाल करनी होगी जी तो हम लोगों ने image trace को मजीद explore कर लिया और हमने देखा किसना quickly हम लोग trace कर सकते हैं way trace कर सकते हैं किसी भी image को चाहे वो jpeg form में हो या png form में हो और उसको हम इस्तमाल के काबल बना सकते हैं अपने visual में ताकि हमारे visual में use होने के बाद वो हमारे जो हमारा जो layout है हमारी या हमारा जो design है उसकी जो face value है उसको कम ना करें बलके उसका एक मुनासिब हिसा जाए वो बन जाए तो यह हम लोगों ने देखा अब next lesson में हम लोग इंशाला ताला कोई और नई चीज़ जो है वो create करनी सीखेंगे और उसके हवाले से हम discussion करेंगे graphic design को लेके